हेलो दोस्तों नमस्ते आप सभी का ओटो वर्ल्ड मोटिवेशन में श्वागत है दोस्तों मनुष्य की जिन्दगी में सुख और दुख हमेशा साथ साथ चलते हैं ब्यक्ति को सभी तरह के समय के लिए तयार रहना चाहिए लेकिन दुख के समय में कई लोग बुरी तरह तूट जाते हैं और आगे बढ़ने की उम्मीद छोड़ देते हैं दोस्तों जब आप संगर्स कर रहे होते हैं तो रास्ते में बहुत सारे उतार चढ़ावाते हैं लेकिन इन उतार से जो व्यक्ति डर जाता है वो कभी आगे नहीं बढ़ पाता और जो ऐसे समय में धहर बनाए रखते हैं आगे बढ़ता ही रहता है वो जीवन में कभी अशफल नहीं हो सकता कभी अशफल नहीं हो सकता किसी ने ठीक ही कहा है जब आखों में अर्मान लिया मंजिल को अपना माल लिया है मुश्किल क्या आशान क्या जब ठान लिया तो ठान लिया जब ठान लिया तो ठान लिया अधिकांस लोग एक नए काम की शुरुवात बड़े उत्सहा के साथ करते हैं लेकिन अगर आपके द्वारा निर्धारिस समय सीमा के भीतर सपलता नहीं मिलती है तो कुछ समय बाद सारा उत्सा खत्म होने लगता है इसका सबसे बड़ा कारण उदासीमता यानि आपने आप में प्रेड़ना की कमी काम छोटा हो या बड़ा काम काम होता है अपने मोटिवेशन राम जी के द्वारा कहे गए सब्दों से करता हूँ इंतिजार करने वाले को उतना ही मिलता है जितना कोशिस करने वाले छोड़ देते हैं सपलता उनहीं को मिलती है जिनके जीवन का एक लक्ष होता है और वो अपने लक्ष के परती इमांदार होते हैं और अपने लक्ष को हासिल करने के लिए सच्चा दिड़ संकल्प लेते हैं और इसके लिए लगातार प्रियास करते रहते हैं किसी भी सफलता की शुलात कोशिस करने से ही होती है इसी बात पर एक बार चंद्रगुप्त ने चानक के से पूछा अगर किस्मत में पहले से लिखी जा चुकी है तो कोशिस करने से क्या मिलेगा इस पर चानक ने क्या जवाब दिया मालूम है जर गौर से सुनिए चानक ने कहा क्या पता किस्मत में लिखा हो कोशिस करने से ही मिलेगा इसलिए हम भी कहते हैं सफल होना है तो कोशिस तो करनी ही पड़ेगी अक्सर कोई भी काम शुरू करने से पहले लोग उसके फाइदे, नुक्सान, परिनाम, आति के बारे में सोचने लगते हैं और जब वो ऐसा करते हैं तो हम एक कदम आगे बहने के पहले ही खुद को पीछे धकेल देते हैं क्योंकि आपको कुछ नया मीता है अगर आप कौम पर जाते हैं तो आपको जरूर लगेगा कि आप यह नहीं कर सकते या ऐसा करने करना आपके बस की बात नहीं है और जब आप लोगों के सामने इस पर चर्चा करते हैं तो लोग आपका मजा कुड़ाने लगता है हमें इन सब बातनों को नजर अंदाज कर अपनी